तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर से किस प्रकार से आप वोटर कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप वोटर कार्ड को डाउनलोड करेंगे खुद से। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह से इंफॉर्मेशन वीडियोस मैं चैनल पर डालते रहता हूं ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वोटर कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल के या फिर लैपटॉप कंप्यूटर के किसी भी वेब ब्राउजर को ओपन कर लेना है। जिस प्रकार से हमने यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन किया हुआ है, आपको इसी प्रकार से ओपन करके सर्च बार में आपको टाइप करना होगा दोस्तों वोटर पोर्टल, आपको टाइप करके सर्च कर देना है। तो जिस प्रकार से मैं यहाँ पर वोटर पोर्टल टाइप कर दिया हूँ, इस प्रकार से आपको भी टाइप करके सर्च कर देना है। वोटर पोर्टल को सर्च करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से वेबसाइट आ जाएगा, election commission of India voter portal dot E C I dot G O V dot in यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, इसी वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं और इस पर क्लिक करने के बाद वोटर सर्विस पोर्टल हमारे सामने खुल के आ जाएगा और थोड़ा देर ये लोडिंग लेगा। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं वोटर सर्विस पोर्टल हमारे सामने खुल के आ चुका है। और इस प्रकार से दोस्तों आपके सामने डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर आपको कई सारे फॉर्म्स और यहाँ पर कई सारे सर्विसेज देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर किसी भी प्रकार का फॉर्म्स या भरना हो या फिर किसी भी प्रकार का सर्विस का लाभ लेना हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने का ज़रूरत है। ऊपर में यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर एक लॉगिन और दूसरा आपका साइन अप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपने इसमें रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो फिर आप लॉगिन करके इन सभी सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट पर विजिट कर रहे हैं, आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको यहाँ साइन अप पर क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम साइन अप पर क्लिक करेंगे। साइन अप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपसे मांगा गया है। ये दोनों चीज़ को भर के, इस कैप्चा को भर के आपको जो है यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है कुछ डैशबोर्ड आएगा। वहाँ पर आपसे जो है वोटर कार्ड नंबर मांगा जाएगा और वहाँ पे आपसे कुछ बेसिक डिटेल्स मांगा जाएगा। उन सभी चीज़ों को भर के आपको जो है एक पासवर्ड सेट करना होगा और उसके बाद आपको सबमिट कर देना होगा। इस प्रकार से करके आपको जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट लॉगिन पेज पर लेके चलता हूँ। आपको क्या करना है, इसी पेज पर आना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और पासवर्ड मांगा जाएगा। आपने जिस नंबर से रजिस्ट्रेशन किया है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिलअप करना है और रजिस्ट्रेशन करते वक्त एक पासवर्ड आपको सेट करना होगा, उसी पासवर्ड को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारा चीज़ों को फिलअप कर दिया है और नीचे आपको जो कैप्चा दिख रहा है इस कैप्चा को आपको भर देना है। तो यहाँ पर हमने कैप्चा भी भर दिया है और नीचे आपको रिक्वेस्ट ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपली रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है।
और आप लोग देख सकते हैं हमारे मोबाइल नंबर में एक ओटीपी को सेंड कर दिया गया है, जिस ओटीपी को अभी यहाँ हमें फिलअप करने का ज़रूरत है। तो यहाँ पर जो है हमारे मोबाइल नंबर में ओटीपी आ चुका है और इस ओटीपी को यहाँ पर हम फिलअप भी कर दिए हैं। उसके बाद क्या करना है, आपको नीचे वेरीफाई एंड लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही दोस्तों आप जो है वोटर कार्ड के इस पोर्टल में लॉगिन हो जाइएगा और उसके बाद यहाँ पर जितना सारा सर्विसेज है, जो भी आपका फॉर्म से सभी सुविधाओं का लाभ आप ले सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप वोटर कार्ड को डाउनलोड करेंगे। वोटर कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको ई इपिक डाउनलोड। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ई इपिक डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से आएगा, download electronic copy of EPIC card. यहाँ पर आपको दो प्रकार से एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड करने के लिए। सबसे पहला नंबर आपका ये एपिक नंबर से भी आप वोटर कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके पास रेफरेंस नंबर है, यानी अगर मान लिया अगर आपने हाल फिलहाल में वोटर कार्ड के लिए अप्लाई किया हुआ है, आपका वोटर कार्ड बन चुका है और आपके पास रिसीविंग नंबर है, यानी कि रेफरेंस नंबर है, वोटर कार्ड नंबर नहीं है, तो फिर आप रेफरेंस नंबर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास जो वोटर कार्ड का नंबर है और उस वोटर कार्ड नंबर को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। देन नीचे आपको आपका जो भी स्टेट होगा वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। मेरा स्टेट यहाँ पर झारखंड पड़ेगा तो मैं यहाँ पर झारखंड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, तो क्या करना है, आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक कर देते हो आपके सामने इपिक नंबर दिखाया जाएगा, आपका नाम, साथ में यहाँ पर आपका फादर नेम और स्टेट, साथ में यहाँ पर आपका एसी और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, यहाँ पर सभी चीज़ आपको यहाँ पर शो किया जाएगा। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर वोटर कार्ड को डाउनलोड करने से पहले एक चीज़ बता दूं, वोटर कार्ड को यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए आपके वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना ज़रूरी है। अगर आपके वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो फिर आप इसे डाउनलोड नहीं कर सकते। लेकिन उन सभी के लिए एक ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, the facility to update your mobile number is available in form eight. यानी कि अगर आपके वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो फिर आप फॉर्म एट को भर के अपने वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो हमारा मोबाइल नंबर ऑलरेडी लिंक है, तो यहाँ पर क्या करना है, आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो जिस नंबर यहाँ पर हमें शो हो रहा उसी नंबर में ओटीपी को सेंड किया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देते हैं और हम देखते हैं अपने मोबाइल में ओटीपी आया है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हमारे मोबाइल नंबर में ओटीपी आ चुका है और इस ओटीपी को क्या करना है, यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हमने ओटीपी को फिलअप कर दिया। उसके बाद जो है आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आपके वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप अपने वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए वीडियो को जो है लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला वीडियो आपको समय पर मिल सके। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ओटीपी वैलिडेशन डन सक्सेसफुली, यानी कि हमारा ओटीपी जो है वेरीफाइड हो चुका है। और यहाँ हमें ऑप्शन दिया जा रहा है डाउनलोड इपिक कार्ड का। अब क्या करना है, आपको यहाँ पर डाउनलोड इपिक कार्ड पर क्लिक कर देना है।
इस पर क्लिक करते ही दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इपिक कार्ड हमारे सामने डाउनलोड होकर आ चुका है। चलिए अब इसको हम क्लिक करते हैं और ये ओपन करके देखते हैं क्या है। तो चलिए हमने यहाँ पर इस पर क्लिक कर दिया है और आप लोग यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हैं हमारे सामने जो है हमारा वोटर कार्ड डाउनलोड होकर आ चुका है और इसको प्रिंट करके आराम से आप ये कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से मैंने सारा प्रोसेस आपको बता दिया है। आप इस प्रकार से अपने वोटर कार्ड को इजीली अपने मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर से ही डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आने वाले वीडियोस में आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से वोटर कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक किया जा सकता है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।